नमस्कार दोस्तों, sarkari bharti में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे Allahabad RO ARO के एग्ज़ाम डेट के बारे में। तो सबसे पहले वेबसाइट पे मैं ले चलता हूँ और दिखाता हूँ। देखिए मैंने इन, इनका ऑफिशियली वेबसाइट है और जो एजेंसी करा रही है ये एग्ज़ाम, इसका नाम है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, ठीक है। और इनका अभी फॉर्म जो भरा जा रहा है, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है कि टेस्ट जो है सर्विसेज डॉट एन आई सी, ठीक है। तो कंबाइन है, एन आई सी इनका पाथ है, एंड then आप देख सकते हो, मतलब path in the sense U R L, ठीक है, इसमें आप फॉर्म फॉर्म फिल कर रहे हो, ठीक है। और ये जो एग्ज़ाम कराएगा नेशनल टे, टेस्टिंग एजेंसी कराएगी। तो ये पहली बार जो है ये जो है सी बी टी टेस्ट हो रहा है इसका Allahabad R O A R O का जो वैकेंसी निकला हुआ है। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे एग्ज़ाम कब तक होगा, ठीक है। ज़्यादातर लोग ज़्यादातर लोग अगर देखा जाए तो यूट्यूब पे यही सर्च करते हैं कि सबसे पहले यही देख, देखा जा रहा है कि एग्ज़ाम कब तक हो रहा है, और काफ़ी लोग बता भी रहे हैं कि पंद्रह दिन बाद हो जाएगा या फिर अक्टूबर में हो जाएगा, ठीक है। तो कोई भी बोल दे, कुछ भी बोल दे, या फिर मैं भी जो बोल रहा हूँ वो सही होगा या नहीं होगा, लोग एक अनुमान के साथ जो है बताते हैं, और मैं भी एक अनुमान के साथ आपके साथ वो चीज़ें शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। कोई लोग एक महीने बोल रहे हैं, ठीक है। तो लेकिन देखिए मैं इसके साथ फैक्ट दूंगा और आप लोग इसको कैलकुलेट करके जो है चलिए, और एक वैसे मान के चलिए जो लोग पढ़ाई किए हैं, ठीक है, तो वो तो टेंशन नहीं लेंगे, ठीक है। जो लोग करे ही नहीं है तो उनको तो मैं ये कहूँगा कि देखिए क्या है कि आप अभी से लग जाइए, ठीक है, अच्छे से लग जाइए और पूरा किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप वन लाइनर क्वेश्चन को ज़्यादातर देखें, ठीक है। तो ये तो पढ़ाने वाली अगर जो है ये सारी चीज़ें अलग वीडियो में मैं बता दूंगा कि कैसे आपको जो है शॉर्ट जो है ड्यूरेशन इतना कम टाइम में कैसे सारी चीज़ें को मैनेज आप करोगे, इसके लिए अलग से वीडियो में बना दूंगा। तो आज की वीडियो सिर्फ ये रहेगी कि जो है allahabad high court ARO का एग्ज़ाम जो है कब तक आ सकता है, एग्ज़ाम डेट कब तक आ सकता है। तो देखो अभी मैं पीडीएफ भी ओपन कर लेता हूँ, इसका ऑफिशियल जो है नोटिस जो है ये है, आप देख सकते हो कि यहाँ पे लिखा हुआ है सत्रह सितंबर। अभी सत्रह सितंबर तक जो है इसका लास्ट फॉर्म जो है, लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने का, ठीक है। आप देख सकते हो कि सत्रह सितंबर तक तो चलेगा ही चलेगा, ठीक है। आज चार तारीख हो गया, चार सितंबर, और ये फॉर्म जो है भरा जा रहा था सत्रह अगस्त से। तो आप ये सोचो सत्रह अगस्त से सत्रह सितंबर, एक महीने तो ऐसे ही चलेंगे चलेंगे चले जाएंगे, ठीक है। तो एक महीना ये हो गया, ठीक है। जिस टाइम लोग बता रहे थे उस टाइम लोग कह रहे थे कि एक महीने, ठीक है, अक्टूबर तक होगा। लेकिन मैं आपसे यही कहता हूँ कि ठीक है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये एकदम लास्ट तक जाएगा, नवंबर एंड दिसंबर के बीच तक जाएगा। मैं बता रहा हूँ वो कैसे क्या है।
देखो अभी न्यूज़ आपने देखा होगा कि बीच में जो Allahabad High Court का जो मेन हेड ऑफिस है, कॉर्पोरेट ऑफिस, उसमें जो पिछले साल जो है भर्ती हुई थी इलाहाबाद RO ARO के लिए, ठीक है, तो उसमें क्या हुआ था, कुछ बताया जा रहा है कि कुछ इलीगल तरीके से भर्ती की गई है। और क्या है कि जैसे किसी का जो है कंप्यूटर का डॉक्यूमेंट भी नहीं है, कुछ अलग डॉक्यूमेंट लेके उनकी भर्ती की गई है, तो उनको बुला के पूछा जा रहा है, वेरिफिकेशन चल रहा है, ठीक है, तो वो तो प्रोसेस चल रहा है। अब बीच में Allahabad High Court का जज वाला भी जो है इंटरव्यू है, ओ एम आर सी से जो होगा, ठीक है, वो कंप्यूटर से नहीं होगा, सी बी टी टेस्ट नहीं होगा, तो उसका भी अभी एग्ज़ाम है, ठीक है, नहीं होगा तो आप देख लीजिएगा, गूगल में सर्च कर लीजिएगा, उसका भी अभी एग्ज़ाम है जज वाला, ठीक है। तो अब क्या है कि ये पहली बार करा रहा है, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो एन टी ए, एन टी ए बोल सकते हैं, एन टी ए ही करा रहा है, ठीक है, एन टी ए ही करा रहा है, ठीक है। तो ये अभी क्या करेगा कि सबसे पहले इतनी जो धांधली हुई है, अपनी सिक्योरिटी काफ़ी स्ट्रॉन्ग करेगा सारी चीज़ों को लेके, और एक तरह से ट्रस्ट तो बना ही रखा है क्योंकि वेंडर पास हुआ है, अप्रूवल मिला है तो भाई यही एग्ज़ाम कराएगा, ठीक है। तो अपनी सिक्योरिटी बहुत ही ये स्ट्रॉन्ग रखेगा और उसके बाद सारी चीज़ों के बाद अपनी मेंटेनेंस करने के बाद ये एक तरह से रिपोर्ट देगा, ठीक है, Allahabad High Court को कि हम जो है अब रेडी हैं, और उसके बाद जो है वहाँ से जब अप्रूवल आएगा तो जो है एग्ज़ाम जो है कंडक्ट कराया जाएगा। तो सबसे पहले क्या होगा, अभी जो 17 सितंबर तक जो फॉर्म चलेगा इसका पूरा कैलकुलेशन होगा, ठीक है। अभी क्या होगा कि पूरा कैलकुलेट करके एक रिपोर्ट देगा, जैसे Allahabad High Court के इतने फॉर्म भरे गए, इतनी सारी चीज़ें हैं, ठीक है। सेम प्रोसेस होता है जो सारे लोग करते हैं, ठीक है। ये सिर्फ कंप्यूटर पर टेस्ट कराएगा लेकिन प्रोसेस सेम होगा। रिपोर्ट भेजेगा सारी चीज़ें, उसमें जो फॉर्म रिजेक्ट करना है, जो फॉर्म लेना है, वो चीज़ें सारी चीज़ें कैलकुलेशन होगी, ठीक है। कैलकुलेशन के बाद पूरा जो आ, आ, क्या कह सकते हैं पेपर बनेगा, इनका जो पेपर बनेगा, ठीक है, उनके लिए भी थोड़ा सा इनको टाइम चाहिए। ऑनलाइन चीज़ें अब अब तो सारी चीज़ें ऑनलाइन हो रही है, कंप्यूटर टेस्ट भी सारी चीज़ें ऑनलाइन होगी, क्या पता इनका अलग से एक सॉफ्टवेयर ये खुद बनाए, ठीक है, अपना सॉफ्टवेयर पे जो है वहाँ पे जैसे Allahabad High Court का जो जजमेंट ऑर्डर्स है वहाँ पे जो है वहाँ पे पुटअप करें। ये नहीं कि जैसे हम दिखाते हैं अभी सोनी टाइपिंग में, तो सोनी टाइपिंग में कराएंगे नहीं वहाँ पर, ठीक है, उनका अलग से सॉफ्टवेयर होगा, तो सारी चीज़ें मेंटेनेंस करेंगे, ठीक है। और ये मान के चलिए इतना लंबा प्रोसेस है, फटाफट ये तब होगा, अभी तो ये अभी शुरुआत में जो है अभी इसमें टाइम लगेगा, ठीक है। और इसमें बहुत सारे प्रोसेस हैं इसको लेके, जैसे मैंने बताया पहले वो एग्ज़ाम होगा जज जज वाला जो होगा Allahabad High Court का, फिर उसके बाद जो है ये जो वेरिफिकेशन भी बीच में चल रहा है Allahabad High Court RO वाला, वो वो कंप्लीट होगा, फिर उसके बाद जो है इस पे नंबर आएगा। तो अभी बहुत सारे इनके आ, मामले जो हैं अभी फंसे हुए हैं, तो अभी अनुमान के साथ लगाया जा सकता है। देखो अभी अनुमान के साथ, अभी भी मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, अभी भी अनुमान के साथ लगाया जा सकता है कि अभी भी आपके पास जो है आ, दो महीने का टाइम है, ठीक है, अभी भी आपके पास दो दो से तीन महीने कह सकते हैं, दो से तीन महीने का टाइम है, क्योंकि आप पिछली बार भी उठा के देख लीजिए सन 2000 जो है 20 का जो एग्ज़ाम आप डेट देख लीजिएगा, जब जो लास्ट डेट था उस एग्ज़ाम उस एग्ज़ाम के लास्ट डेट के जो है तीन महीने बाद जो है एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था, ठीक है। तो और तीन महीने, अब वो पिछली बार तीन महीने हुआ था तो इस बार आप बोलोगे कि इस बार भी क्या पता तीन महीने बाद हो या ना हो, ठीक है। लेकिन ये सारी चीज़ें प्रूफ के साथ मैंने जैसे अभी आपको बताया कि ये चीज़ें आपकी जो चल रही हैं Allahabad High Court में, जो अभी धांधली हुई है, अभी जो एग्ज़ाम होगा, ठीक है, और ये अभी नया जो है एनटीए को दिया गया है वेंडर, इन सब चीज़ों को लेके सिक्योरिटी स्ट्रांग होगी, काफ़ी चीज़ें होंगी, जैसे अभी दोनों एक साथ करा कराने वाले हैं, जैसे टाइपिंग हो गया, सीबीटी टेस्ट हो गया, तो इन सब चीज़ों को लेके थोड़ा सा मामला अभी बचा हुआ है, एक दो महीने लगेगा इन सब चीज़ों को रिजॉल्व करने में। अभी आपके पास मान के चलिए, अभी भी अभी भी मान के चलिए आपके पास कि दो महीने, दो महीने, मैं तीन महीने नहीं बोल रहा हूँ, दो महीने तो एकदम मान के चलिए कि दो महीने जो है बाद ही एग्ज़ाम होगा, ठीक है, इतना। और ये भी इतना भरोसे मत रहिए कि दो महीने होगा चलो यार आराम से करते हैं, अभी से लग जाओ, अच्छे से लग जाओ एकदम, जो है पढ़ाई करो, ठीक है। सारी चीज़ें एक अनुमान के साथ बताई जा रही है, ठीक है। गवर्नमेंट के गवर्नमेंट के माइंड को कोई नहीं जानता, लेकिन जो है एक एक्सपीरियंस और एक जो होता है ना कि एक थोड़ा सा लॉजिक लगता है कि भैया ऐसे होना चाहिए, ठीक है, तो कहीं ना कुछ कहीं कुछ सही भी होता है, ठीक है। तो बस यही मैं बोल रहा हूँ आपको कि भैया एक दो महीने मान के चलिए, दो महीने तो मान के ही चलिए, दो महीने बाद आपका एग्ज़ाम होगा और दो महीने में जो है आप बुक्स ना पढ़ें, आप one liner question, objectical question ज़्यादा से ज़्यादा जो है करें, क्योंकि अब देखिए टाइम है नहीं, अब पूरा पढ़ने से कोई फ़ायदा भी है नहीं, पूरा किताब उठाओगे वो चीज़ें याद भी नहीं रहता है ना, तो ज़्यादातर ऑब्जेक्टिकल देखो, वन लाइन क्वेश्चन देखो, ठीक है, और टेस्ट पेपर करो फटाफट, और टाइपिंग पे भी बड़ा ध्यान दीजिए। टाइपिंग रिलेटेड मैंने बहुत सारी जो है वीडियोज़, दो चार वीडियोज़ बनाई रखी है, बना रखी है, और आने वाली वीडियो में आपको बताऊँगा, अभी इसके बाद जो वीडियो आएगी इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कम समय में पढ़ाई कैसे करें अच्छे से, और जो है पूरा कवर करेंगे सारे विषय को कम समय में कैसे पूरा कवर करोगे, ठीक है, वो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा अच्छे से, जो है वीडियो लेके आऊँगा अलग जो है इसके बाद वाली वीडियो में। तो बस आपको देखो यार, आपको टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, आप बिल्कुल भी टेंशन मत लो कि यार एग्ज़ाम कब है, बस आपने फॉर्म भर दिया है, अब मैं बोल रहा हूँ आपको दो महीने, दो महीने तक आप मान के चलो, दो महीने में एकदम पूरा कंप्लीट कर लो, ठीक है। और कंप्लीट करने के बाद दो महीने के अंदर अंदर मान के चलिए कि आपका एग्ज़ाम जो है कंडक्ट कराया जाएगा, तो दो महीने आपके पास टाइम है, ठीक है, और अच्छे से जो है आप प्रैक्टिस कीजिए और इतना इसका टेंशन ही मत लीजिए कि एग्ज़ाम कब है कब नहीं है, ये ये इतना इतना ध्यान क्यों लगाती हो आप। चलो अगर आप इस जो है आप जानना ही चाहते हो तो जैसे मैंने आपको पूरा जो है फैक्ट बताया कि हाँ दो महीने मान के चलो, तो आप दो महीने मान लीजिए और फटाफट तैयारी से तैयारी में लग जाइए, दिन रात एक कर दीजिए कर दीजिए, क्योंकि आपके पास टाइम बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। आप लग जाइए और एग्ज़ाम जो है जब होगा तो ये भी सत्य है, अगर एक बार इनका सेट सेट सेटलमेंट हो गया, जो एनटीए वालों का, ठीक है, सेटलमेंट हो गया सारी चीज़ चीज़ें, तो इनका रिजल्ट भी बहुत जल्दी आएगा, ठीक है। अभी शुरुआती में मैनेज करने में इनका टाइम लग रहा है थोड़ा सा, लेकिन फटाफट सारी चीज़ें हो जाएंगी। जब आप एग्जाम दे दोगे तो इसका रिजल्ट भी बहुत जल्दी आएगा और भर्ती भी बहुत जल्दी ले लेंगे। तो इसलिए ऐसा जो एग्ज़ाम है वो बहुत ही कम देखने को मिलता है, लेकिन अब लगातार आ ही रहा है तो अब आ ही रहा है, वो तो चीज़ें आप देख ही रहे हो। तो बस आप लग जाओ पढ़ने में और बस एक ही स्टेप है, आपको एक ही स्टेप देना है, उसके बाद जो है आपका सिलेक्शन हो ही जाएगा। तो टेंशन मत लीजिए और एग्ज़ाम दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video, have a nice day.